नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज 1 दिसंबर 2020 को यूजीसी नेट 2020 की जो परीक्षा हुई थी उसका परिणाम एनटीए द्वारा घोषित कर दिया गया है और बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इस बार यूजीसी नेट की एग्ज़ाम की जो परीक्षा है उसको उत्तीर्ण किया हुआ है और साथ ही साथ जेआरएफ की परीक्षा भी उत्तीर्ण की है। और बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे भी होंगे जिनका एग्ज़ाम जो है वो आज किसी कारणवश क्रैक नहीं हो पाया है और या कुछ एक परसेंटेज से वो पीछे रह गए हों, तो उन लोगों के लिए भी यही चीज़ है कि आप और एनर्जी के साथ आगे बढ़िए और ज़िंदगी में आगे ही बढ़ते रहिए हमेशा, क्योंकि जहाँ पर इस बार कमी रह गई थी उसको अगली बार सुधारा जा सकता है अगर हम क्विट ना करें तो। इसलिए मैदान में डटे रहना है, उसको छोड़ना नहीं है। और जो जेआरएफ और नेट क्लियर किए हैं उनके लिए Hindi Sahitya warta परिवार की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएँ और बहुत बहुत बधाई। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि इस बार की जो परीक्षा का परिणाम था, पहली बार ऐसा हुआ है कि किन्हीं सब्जेक्ट्स में क्या है परसेंटाइल में रिजल्ट शो किया गया था कि परसेंटाइल के ज़रिए आपकी जो कट ऑफ है वो बताई गई है। और बहुत सारे स्टूडेंट्स को इसमें दिक्कत आ रही थी कि सर इसमें परसेंटाइल 97 है तो क्या हमारे 97% मार्क्स गए हैं जो कट ऑफ है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि जो परसेंटाइल है वो आपकी परसेंटेज से बिल्कुल अलग है। आपके अगर 65% है तो आपका परसेंटाइल है वो 99% भी आ सकता है, ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि जो परसेंटेज है वो परसेंटाइल से बिल्कुल डिफरेंट है। तो इस वीडियो में हम यही चीज़ जानेंगे कि जो आपका परसेंटेज है वो परसेंटाइल से कैसे डिफरेंट है और परसेंटाइल कैसे निकाली जाती है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने एक तरफ लिख दिया है परसेंटेज और दूसरी तरफ लिखा है परसेंटाइल। तो देखिए परसेंटेज निकालने का जो सिंपल सा फॉर्मूला है वो यही है कि आपने जितने भी अंक लिए हैं उसको आप भाग कर देते हैं जो आपके मैक्सिमम मार्क्स होते हैं और गुणा आप किससे कर देंगे, 100 से कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए जैसे मैंने लिखा है, मान लीजिए मेरे कितने परसेंट मार्क्स हैं, 65.33 मार्क्स हैं, ठीक है। तो मैंने मान लीजिए कितने नंबर लिए थे, एक सौ छियानवे नंबर लिए थे 300 में से। तो मैंने 196 को ऊपर लिख दिया और 300 मैंने नीचे लिख दिया, ठीक है। और गुणा मैंने 100 से कर दिया, दो जीरो से दो जीरो कट गई और उसके बाद आता है आपका देखिए 3 बचता है, तो 3 को हम एक सौ छियानवे से काटेंगे तो कितना आएगा आपका, ये 65.33 आ जाएगा। और ये आपका क्या है, percentage है, मतलब 100 में से आपने कितने मार्क्स लिए, तो ये आपका परसेंटेज है प्रतिशत में, है ना, 100 में से, ठीक है। तो ये है आपका 65%। अब बात बात आती है जो मेन बात है वो है आपका परसेंटाइल की परसेंटाइल आप फिर कैसे निकालें। तो देखिए परसेंटाइल निकालने के लिए एक तो चीज़ बहुत ज़रूरी है कि आपके पास एग्जैक्ट डेटा होना चाहिए, आपको अपनी रैंक का पता होना चाहिए कि आपका जो रैंक है वो क्या है, ठीक है। ये डेटा किसके पास है दोस्तों, ये यूजीसी या एनटीए के पास है, हमारे पास ये नहीं है। हम सिर्फ और सिर्फ अनुमान के ज़रिए इसको आप यहाँ पर बता रहे हैं कि इस तरीके से इसको निकाला जाता है। तो परसेंटाइल निकालने के लिए देखिए क्या चीज़ महत्वपूर्ण है। सबसे ज़रूरी चीज़, मान लीजिए आपके पास है 65% मार्क्स, कितने मार्क्स हैं आपके पास? 65%। अब आपने देखना है कि अप्लाइड जो स्टूडेंट हैं इनको हमने इसमें नहीं रखना है, क्योंकि इसमें इसका कोई काम ही नहीं है परसेंटाइल निकालने में। लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है आपका परसेंटाइल निकालने में दोस्तों, वो क्या है आपका? वो है आपका अपीयर्ड स्टूडेंट। ठीक है, जितने बच्चे क्या हैं एग्ज़ाम देने पहुंचे थे या जिन्होंने एग्ज़ाम दिया, जिनकी अटेंडेंस लगी है, वो महत्वपूर्ण है। यहाँ पर मैंने हिंदी के रखे हैं, देखिए हिंदी में अप्लाई किया था पचपन हज़ार दो सौ इक्कीस बच्चों ने, जबकि परीक्षा देने कितने पहुंचे? इकतीस हज़ार आठ सौ तीस। तो पचपन हज़ार दो सौ इक्कीस हमारे लिए महत्वपूर्ण नहीं है, हमारे लिए ज़रूरी क्या है? हमारे लिए ज़रूरी है इकतीस हज़ार आठ सौ तीस बच्चे, क्योंकि इन्हीं में से ही हमारा रैंक है। तो मान लीजिए मेरा रैंक क्या है, रैंक अभी मुझे पता नहीं है, ठीक है, अगर एग्जैक्ट डेटा होता तो मैं वो एग्जैक्ट बता देता। यहाँ अनुमानित लिखा है 65%, इतना आप मान के चल सकते हैं। आपने अपनी आंसर की जो रख देखी है उसमें आपने माना है कि आपके जो इतने बन रहे हैं, जो पूरा आपने उसको टैली किया और आपके एक सौ छियानवे मार्क्स थे। और उसके बाद हम देखें, देखिए, देखते हैं देखिए कि जो आपका अपीयर्ड थे वो इकतीस हज़ार आठ सौ तीस थे, लेकिन उसके बाद आप परसेंटाइल निकालेंगे कैसे, ये बड़ा सवाल है। देखिए आपके अंकों से कम लेने वाले, जो आपके अंकों से कम लेने वाले बच्चे हैं, मान लीजिए आपसे जो कम अंक ले रहे हैं बच्चे वो हैं तीस हज़ार, तो ये परसेंटाइल इस तरीके से निकाली जाती है। अब ये एग्जैक्ट हमें पता नहीं है, मुझे अब अपना पता नहीं है कि मेरा कौन सा रैंक है और मेरे से कम कितने बच्चों ने लिए हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने लिखा है कि आपके अंकों से कम लेने वाले बटे, ठीक है, उपस्थित बच्चे, है ना, गुणा सौ किया हुआ है। तो देखिए परसेंटाइल, परसेंटाइल निकालने का ये तरीका है। तो जो एक बार फिर से देखिए यहाँ पर तीस हज़ार बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने क्या किया, आपसे कम लिए, वो हमने कहाँ पर रख दिए, ऊपर रख दिए। तो ये एग्जैक्ट डेटा किसके पास होगा, एनटीए के पास होगा कि आपने इतने मार्क्स लिए, ठीक है ना, तीस हज़ार बच्चों को आपने ऊपर नीचे रखा और आप उससे, उनसे ऊपर आ गए। अब हम उसको ऊपर लिख देंगे, है ना, जितने आपने पछाड़े उनको ऊपर लिखेंगे। और टोटल कितने बच्चे थे, टोटल थे इकतीस हज़ार आठ सौ तीस, उनको हम क्या कर देंगे, नीचे लिख देंगे। ये हमने यहाँ पर लिख दिया, देखिए अपीयरिंग भी नीचे लिखा हुआ है, तो इनको हम नीचे वाली साइड लिख देंगे। फिर हम गुणा कर देंगे सौ से। जब हम ये गुना सौ से करेंगे देखिए, तब हमारा परसेंटाइल आपके सामने आ जाएगा। तो मेरा परसेंटाइल यहाँ पर कितना बन रहा है देखिए, ninety four point two five zero seven zero six eight. Clear है। तो ये अनुमानित था कि तीस हज़ार बच्चे मुझसे कम हैं, एग्जैक्ट डेटा हमारे पास नहीं था। तो इस तरीके से देखिए ये आपके पास क्या होगा कि आपका जो परसेंटाइल है वो कितना आ गया, ninety four point two five zero seven zero six eight, मतलब दशमलव के सात अंक जो बाद के हैं वो देखे जाते हैं इसमें, ठीक है, परसेंटाइल निकालने के लिए।
वहाँ तक इसको गिना जाता है। जबकि आप percentage में देखते हैं तो 65.333 ये इस तरीके से ही आता रहेगा। तो देखिए दो चीज़ें भिन्न भिन्न चीज़ें हैं। अगर हम percentage की बात करें तो वो है आपका 65.33, लेकिन वहीं पर अगर मैं अपने परसेंटाइल की बात करूं तो वो कितना है 94.250 एटसेट्रा है। तो यहाँ से हमें ये नहीं सोचना है कि हमारी जो परसेंटाइल है वो ही हमारे मार्क्स हैं। हमारी परसेंटाइल जो है वो ज़्यादा भी हो सकती है, लेकिन हमारे मार्क्स जो हैं वो कम भी हो सकते हैं, हमारी जो percentage है वो कम हो सकती है। तो सिंपली ये क्या है, percentage जो है आपका 100 में से है, और जबकि परसेंटाइल आपका क्या है, ये है आपका रैंक, ठीक है ना। तो ये दो चीज़ें हैं, अलग अलग चीज़ें हैं। इस तरीके से आपने क्या निकालना था, अपना परसेंटाइल निकालना था। I hope लोग दोस्तों कि आप लोगों को ये चीज़ पसंद आई होगी और आप इसको अच्छे तरीके से समझ गए होंगे कि परसेंटाइल कैसे निकाला जाता है और percentage कैसे निकाली जाती है और ये दोनों कितने भिन्न हैं। तो ये था दोस्तों छोटा सा प्रयास, और जिन लोगों ने यूजीसी नेट जेआरएफ उत्तीर्ण किया है उनके लिए बहुत बहुत बधाई एक बार फिर से। और अगर आप हिंदी विषय से यूजीसी नेट जेआरएफ की तैयारियां कर रहे हैं तो आप Hindi Sahitya warta चैनल के साथ जुड़िए। वहां पर हम 2021 की जो है तैयारियां फिर से शुरू करने जा रहे हैं। तो फिर मिलेंगे दोस्तों नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।